आज Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर अपने सभी गणित, रसायन विज्ञान, भौतिक विज्ञान और जीव विज्ञान के डाउट्स का करो सफाया। बस प्रश्न की फोटो खींचो, एक ही प्रश्न को क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। अभी डाउनलोड करें।
नमस्कार दोस्तों, आज का हमारा सवाल है समतल x plus y plus z बराबर पाँच रूट तीन, वो गोला x square plus y square plus z square बराबर पाँच परस्पर एक दूसरे को स्पर्श करते हैं, वृत्त को काटते हैं, नहीं मिलते हैं और चौथा विकल्प है उपरोक्त में से कोई नहीं। तो आइए इस सवाल को हल करते हैं। तो हमें क्या बोला है कि समतल व गोला एक दूसरे को स्पर्श करते हैं या वृत्त पर काटते हैं, मतलब जब समतल है वो गोले को काटता है तो हमारे पास क्या बनता है, एक वृत्तीय भाग बनता है। तो वृत्त काटते हैं, नहीं मिलते हैं, मतलब किसी भी बिंदु पर प्रतिच्छेद नहीं करते हैं। और चौथा है उपरोक्त में से कोई नहीं। तो सबसे पहले गोले का मानक रूप में समीकरण क्या होता है, गोले का मानक रूप में समीकरण होता है x माइनस ए का whole square plus y minus b का whole square plus z minus c का होल स्क्वायर बराबर आर का स्क्वायर, जहां पर ए, बी और सी ये तो होता है हमारे पास गोले का केंद्र, और जो आर होती है वो क्या होती है, गोले की त्रिज्या। तो यहाँ पर आप देखोगे तो हमारे पास ए, बी और सी तीनों का मान क्या है, जीरो। तो हमारे पास जो गोले का समीकरण दे रखा है उसका केंद्र हमारे पास क्या है, जीरो जीरो और जीरो। मैं मान लेता हूँ केंद्र हमारे पास ओ है, तो ओ के निर्देशांक क्या हो जाएंगे, जीरो जीरो और जीरो, मतलब ओ हमारे पास क्या है, मूल बिंदु है। अब हमें क्या बोला है, समतल का समीकरण दे रखा है x plus y plus z बराबर पांच रूट तीन। तो अगर समतल और गोला एक दूसरे को स्पर्श करते हैं, अगर समतल और गोला, अगर मैं पहली कंडीशन देखूं एक दूसरे को स्पर्श करेंगे तो हमारे पास क्या हो जाएगा, मान लो ये हमारे पास एक गोला है, अगर समतल और गोला एक दूसरे को स्पर्श करते हैं और मान लो ये हमारे पास समतल है, अगर ऊपर से देखोगे तो आपको इस प्रकार दिखेगा, ये हमारे पास क्या है, एक समतल है। तो समतल और गोला अगर एक दूसरे को स्पर्श कर रहे हैं, ये मान लो समतल है हमारे पास कुछ इस तरह, ये हमारे पास क्या है, समतल है। अब समतल और गोला एक दूसरे को स्पर्श कर रहे हैं तो गोले के केंद्र ओ से अगर मैं समतल पर लंब डालूंगा तो ये जो लंब आएगा वो किसके बराबर आ जाएगा, गोले की त्रिज्या के बराबर। किसके बराबर आना चाहिए, गोले की त्रिज्या के बराबर। तो मैं क्या करूंगा, गोले के केंद्र जिसके निर्देशांक क्या है जीरो जीरो जीरो, उससे समतल पर लंब डालूंगा। तो सम, किसी बिंदु से समतल पर डाले गए लंब की लंबाई निकालने का क्या तरीका होता है, मानक रूप में समतल का समीकरण होता है A X plus B Y plus C Z plus D बराबर जीरो। ये हमारे पास क्या होता है, मानक रूप में समतल का समीकरण। अब किसी बिंदु x1, y1 और z1 से समतल पर डाले गए लंब की लंबाई, ये मान लो हमारे पास स्मॉल d है, तो यहाँ पर लंब की लंबाई मैं क्या मान लूंगा, कैपिटल डी। ये हमारे पास क्या आ जाएगी, A X one plus B Y one plus C Z one plus D. जो समतल का समीकरण है उसमें एक्स वाई जेड की जगह X one Y one Z one रख दिया, रख, रख देंगे और यहाँ पर मापांक का चिन्ह आ जाएगा। क्यों आएगा, क्योंकि दूरी ऋणात्मक नहीं होती। और बटे में आ जाएगा हमारे पास रूट के अंदर एक्स के गुणांक का स्क्वायर तो ए का स्क्वायर प्लस वाई के गुणांक का स्क्वायर तो बी का स्क्वायर और प्लस जेड के गुणांक का स्क्वायर तो सी का स्क्वायर। ये हमारे पास क्या होता है, किसी बिंदु से समतल पर डाले गए लंब की लंबाई। तो यहाँ पर समतल का समीकरण है x plus y plus z minus पांच रूट तीन बराबर जीरो। यहाँ पर समतल का समीकरण है हमारे पास X plus y plus z minus का पाँच रूट तीन बराबर ज़ीरो। अब यहाँ पर बिंदु हमारे पास क्या हो जाएगा? ज़ीरो ज़ीरो और ज़ीरो। तो हमारे पास लंब की लंबाई डी क्या आ जाएगी? ए एक्स वन। तो यहाँ पर एक्स की जगह हमारे पास क्या आ जाएगा? ज़ीरो प्लस वाई की जगह ज़ीरो प्लस जेड की जगह ज़ीरो माइनस का पाँच रूट तीन और बटे में हमारे पास कितना आ जाएगा? रूट एक्स के गुणांक का स्क्वायर प्लस वाई के गुणांक का स्क्वायर तो एक का स्क्वायर एक प्लस एक का स्क्वायर एक प्लस एक का स्क्वायर एक। तो ये हमारे पास कितना हो जाएगा? माइनस का पाँच रूट तीन और इसका परिणाम क्या हो जाएगा? प्लस का पाँच रूट तीन और नीचे भी हमारे पास कितना आ जाएगा? रूट तीन। तो रूट तीन से रूट तीन कैंसिल हो जाएगा। तो हमारे पास जो लंब की लंबाई आ जाएगी डी का मान कितना आ जाएगा? पाँच। और अगर मैं गोले की त्रिज्या देखूँ तो गोले का मानक मानक गोले का जो समीकरण है उसको मानक समीकरण से तुलना करूँगा तो आर स्क्वायर का मान कितना आ जाएगा? गोले की त्रिज्या आर स्क्वायर का मान आ जाएगा पाँच। तो जो आर का मान है वो हमारे पास कितना हो जाएगा? रूट पाँच। आर का मान कितना आ जाएगा? रूट पाँच। तो गोले की त्रिज्या है रूट पाँच और यहाँ पर हमारे पास जो लंब की लंबाई आ रही है वो क्या आ रही है? पाँच आ रही है। तो हम जानते हैं कि जो पाँच है वो रूट पाँच से बड़ा होगा। जो डी है वो हमारे पास आर से बड़ा होगा। जो डी हमारे पास लंब की लंबाई है केंद्र से वो त्रिज्या से बड़ी होगी। तो यहाँ पर तीन कंडीशन होती है। अगर हमारे पास डी बराबर आर आ जाए, डी हमारे पास क्या है? लंब की लंबाई है और आर क्या है? त्रिज्या। डी बराबर आर आ जाए तो हमारे पास क्या कंडीशन होती है? परस्पर एक दूसरे को स्पर्श करते हैं। अगर डी का मान लंब की लंबाई है वो आर से छोटी आ जाए, त्रिज्या से छोटी आ जाए, मतलब यहाँ पर जो हमारे पास डी आ जाएगी, लंब की लंबाई क्या हो जाएगी? बिंदु ओ से समतल पर डाले गए लंब की लंबाई ये हो जाएगी। अगर ये जो लंबाई है वो मान लो समतल अगर यहाँ पर हमारे पास बीच में इस जगह होता तो ये लंबाई हमारे पास ये वाला भाग हो जाता, तो ये हमारे पास त्रिज्या से क्या हो जाती? छोटी हो जाती। तो इस कंडीशन में क्या बोलेंगे कि समतल और वृत्त एक हमारे पास क्या काटेंगे, यहाँ पर जो इनका जो प्रतिच्छेद बिंदु आएगा वो क्या आ जाएगा? एक वृत्त काटते हैं। तो ये कंडीशन हो जाएगी सेकंड वाली। और अगर डी बड़ा है आर से, लंबाई ज़्यादा होगी तो हमारे पास समतल यहाँ पर बाहर होगा, डी बड़ा है आर से, तो हम क्या बोलेंगे कि एक दूसरे को नहीं मिलते। तो यहाँ पर आप देख सकते हो हमारे पास जो लंब की लंबाई है पाँच आ रही है और त्रिज्या हमारे पास कितनी आ रही है? रूट पाँच। तो हम जानते हैं कि पाँच है वो रूट पाँच से बड़ा होता है, मतलब डाले गए लंब की लंबाई अधिक आ रही है। तो हम क्या बोलेंगे कि समतल व गोला एक दूसरे को नहीं मिलते। विकल्प सी हमारे पास क्या हो जाएगा? सही विकल्प। धन्यवाद।
कक्षा छठी से बारहवीं से लेकर NEET I I T JEE वो एडवांस के लेवल तक एक करोड़ से ज्यादा छात्रों का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp करें अपने सारे डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।